Delhi, जो जाना जाता है अपने हिस्ट्री, मॉन्यूमेंट, स्ट्रीट फूड और फैशन के लिए, पर करंट स्थिति को देख के ऐसा लगता है कि हो सकता है आने वाले समय में या आने वाले जनरेशन के लिए ये बन के रह जाए एक ऐसी छोटी सी सिटी जिसमें तीन करोड़ लोग रहते हैं, जो एक करोड़ से अधिक व्हीकल्स होल्ड करते हैं and unbelievable amount of pollution. वहां पे विंटर्स में लोग गर्म भुट्टे, शादी, फेस्टिवल्स के लिए एक्साइटेड नहीं रहते, रादर ठंडियां उनके लिए लेकर आती हैं मेजर हेल्थ इश्यूज। एक आर्टिकल का तो ये भी कहना है कि Delhi pollution में रहना is equal to thirty one cigarettes को कंज्यूम करना। अब अगर आपको लग रहा होगा कि ये जो Delhi pollution की बीमारी है वो बस अभी-अभी आई है क्योंकि हमारे ज़माने में इतना pollution नहीं होता था, तो आप गलत हैं, क्योंकि ये जो Delhi pollution का कारवां है वो 1990 से हमारे बीच चला आ रहा है। प्रूफ दिखाऊं? प्रूफ ये है कि 1989 में WHO ने एक रिपोर्ट रिलीज की जिसके मुताबिक Delhi उस समय बना दुनिया का चौथा मोस्ट polluted शहर। बस जैसे ही रिपोर्ट आई वैसे ही उस समय के एनवायरमेंटलिस्ट और लॉयर एमसी मेहता ने कोर्ट में इसके खिलाफ गुहार लगाई और कोर्ट ने भी इस प्रॉब्लम के लिए दो लोगों को दोषी ठहराया, एक व्हीकल्स, दूसरा इंडस्ट्रियल एमिशंस, और यह आदेश लगाया कि Delhi में जितनी भी 1300 हाईली पॉल्यूटिंग इंडस्ट्रीज हैं या तो उनका क्लोजर होना चाहिए या तो रीलोकेशन, और जितनी भी ईटी की भट्टियां हैं उनको भी शहर से बाहर जाने के लिए कहा। यहाँ तक कि गवर्नमेंट ने भी कई सारे प्लान्स लाए, लेकिन ये जितने भी प्लान्स थे वो WHO के रिपोर्ट के मुताबिक डिजाइन हो रहे थे। फिर 2009 आया जिसमें इंडिया ने सोचा कि क्यों ना हम अपना खुद का एक ऐसा एनालिसिस करें जिसमें हमें रियल सिनेरियो समझ में आए, और तब जाके जो पीएम 2.5 टर्म्स है ये पिक्चर में आई और इसे रखा गया one of the major factor to जज Delhi pollution. और इसका भी कंक्लूजन यही आया कि Delhi is the most polluted city among all the states and union territories. लेकिन ये जो पीएम 2.5 टर्म है ये आखिर है क्या? इसे ऐसे समझते हैं कि जो हवा में जो धूल होती है वो जब आंख, कान, नाक में घुस जाती है तो बहुत इरिटेशन होता है, है ना? लेकिन ये जो धूल है उसे आप अपनी आंखों से तो देख सकते हैं, जो पीएम 2.5 पर्टिकुलेट मैटर है उसे तो आप अपनी आंखों से देख ही नहीं सकते, उसे देखने के लिए आपको टेलीस्कोप की जरूरत पड़ेगी। ये इतना सूक्ष्म होता है, इसे ऐसे भी समझ सकते हैं, अपने सर से आप एक बाल लीजिए, ये जो सिंगल स्ट्रैंड ऑफ हेयर है इसकी मोटाई होती है 50 से 70 माइक्रॉन, लेकिन ये जो पीएम 2.5 है इसकी मोटाई होती है 2.5 माइक्रॉन, इसलिए ये इतना छोटा है कि आराम से आपकी बॉडी में घुस सकता है। आपको पता है एनुअल लिमिट कितनी होनी चाहिए इस पर्टिकुलेट मैटर की? वो होनी चाहिए 40 माइक्रोग्राम्स पर क्यूबिक मीटर। लेकिन 2016 में Delhi में इसका लेवल था triple nine micrograms पर क्यूबिक मीटर, 40 से ट्रिपल नाइन, ये इतने हाई लेवल में वहां प्रेजेंट था। ये आपके बॉडी में घुस के सबसे पहले आपके लंग्स को नुकसान पहुंचाता है, रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट को नुकसान पहुंचाता है, ब्रीदिंग रिलेटेड बीमारियां आपको दे सकता है, ये आपके ब्लड में तक घुल सकता है और उसके बाद आपको एस्थमा, ब्रोंकाइटिस या फिर दिल से रिलेटेड बीमारियां हो सकती है। और अगर ये लंबे समय तक टिक जाए तो आपको कोई क्रॉनिक डिजीज भी हो सकता है। तो अब देखते हैं कि what are the major reasons for this amount of pollution. तो सबसे पहला तो है स्टबल बर्निंग, मतलब पराली जलाना। इससे बहुत सारा स्मोक और pollution Delhi तक आता है। अकॉर्डिंग टू सफर 2021 report, 25% of pollution, Delhi's pollution is because of stubble burning.
फिर नेक्स्ट है चेंजिंग ऑफ विंड डायरेक्शन। अब होता क्या है, अक्टूबर के बाद मतलब मानसून के बाद विंड की डायरेक्शन चेंज होती है और majorly wind north west side से आती है। अब यही जो विंड है वो पराली का मतलब स्टबल का pollution Delhi तक लेकर आती है। According to this report 72% of Delhi's pollution is because of this north west wind. तो हमने सोर्स देख लिया कि stubble burning is the major source for this pollution. फिर जो नॉर्थ वेस्ट विंड है वो ये pollution है वो Delhi तक लेकर आती है। फिर जो तीसरा रीजन है टेम्परेचर इन्वर्जन, इसके वजह से ये जो pollution है वो Delhi में ही ट्रैप होकर रह जाता है। कैसे? तो यूजुअली क्या होता है कि हाइट के साथ साथ एयर कूल होते जाती है, लेकिन टेम्परेचर इन्वर्जन के फिनोमेना के वजह से Delhi में कोल्ड एयर के बाद वार्म एयर की एक लेयर बन जाती है, जिसके वजह से जितना भी pollution है वो कोल्ड एयर की लेयर में ट्रैप होकर रह जाता है, जिसका नतीजा लंबे समय तक pollution वहीं बना रहता है। और एक रीजन ये भी हो सकता है कि जो विंटर्स हैं इसमें जो विंड्स हैं वो काफ़ी ड्राई और स्टिल रहती हैं, फ्रेश विंड्स नहीं आ पाते, जिसकी वजह से पार्टिकल्स वॉश ऑफ नहीं हो सकते। फिर हमने व्हीकुलर और इंडस्ट्रियल एमिशन तो देखा ही। फिगर्स की बात करें तो 1997 से लेकर 2011 तक Delhi ने पॉपुलेशन की बढ़ोतरी देखी 45%, लेकिन जो रजिस्टर्ड कार्स और टू व्हीलर्स थे उनकी बढ़ोतरी हुई 250%। तो जाहिर सी बात है कि जब इतनी सी पॉपुलेशन इतने सारे रजिस्टर्ड व्हीकल्स चलाएगी तो pollution तो बढ़ना है ही। फिर बायोमास बर्निंग, फायर क्रैकर्स और डस्ट स्टॉर्म्स बाकी रीजंस बने Delhi pollution के। खैर गवर्नमेंट द्वारा मेजर्स तो काफ़ी लिए गए, जैसे पंजाब, हरियाणा, यूपी जैसे रीजन से स्टबल बर्निंग रोकने के लिए one man justice local committee बैठाई गई, ग्रेडेड रिस्पॉन्स एक्शन प्लान लाया गया by this ministry, CND waste management rules notify किए गए ताकि सेफ डिस्पोजल हो सके। Delhi गवर्नमेंट द्वारा रेड लाइट ऑन, गाड़ी ऑफ जैसे इनिशिएटिव, ऑड इवन रूल जैसे इनिशिएटिव लाई गए, एंटी स्मोक गन्स और स्मोक टावर्स इंस्टॉल किए गए, non polluting alternative sources of transportation भी लाए गए, इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के लिए पुश किया गया और सबसे इंपॉर्टेंट फार्मर्स को सब्सिडीज दी गई टर्बो हैप्पी सीडर यूज करने पर। ये एक ऐसी मशीन है जिससे स्टबल को कट और अपरूट किया जाता है बिना बर्न किए। ऑल्दो मेजर्स तो कई सारे हैं, लेकिन जब तक इसका सही तरीके से इंप्लीमेंटेशन नहीं होगा तब तक इसका कोई यूज नहीं। And the most important thing, इसका समाधान तभी होगा जब जो जनता है वो सिर्फ सरकार के भरोसे ना बैठ के कलेक्टिवली इसके सोल्यूशन के लिए काम करे। इसलिए सरकार ने ग्रीन Delhi ऐप ये भी इंस्टॉल किया है, ये भी लॉन्च किया है, जिसमें कोई भी इंसान pollution बढ़ाने वाली एक्टिविटी को रिपोर्ट कर सकता है। प्लीज़ इस इशू को सीरियसली लीजिए, because as per the ICMR report 2019 में अकेले pollution की वजह से 1.67 मिलियन डेथ हमने विटनेस की। तो अगर हमें आगे चल के ऐसी स्थिति को रोकना है तो इसकी तैयारी हमें अभी से करनी होगी। जितना कम अपनी पर्सनल व्हीकल्स यूज़ कर सकते हैं उतना कम यूज़ कीजिए। Let's promote green Diwali ताकि अपने आसपास के लोगों को और ज़्यादा परेशानी ना हो। So this was my video on Delhi pollution. Comment section में जाके मुझे ये बताइए कि आप कौन से सिटी से बिलोंग करते हैं और उसका air quality index क्या है, जल्दी से जाके चेक करिए। But before leaving, hit the like button, share and subscribe. Until then, keep learning.